Surat court ने Rahul Gandhi को दो साल की सजा दी, हालाँकि तुरंत बेल भी दे दी और तीस दिन का समय भी दिया अपर कोर्ट में अप्रोच करने का। इस मामले को लेकर कांग्रेस विपक्ष सड़कों पर है, लेकिन इसी बीच Lok Sabha अध्यक्ष ने उनकी सदस्यता ही खत्म कर दी। वायनाड से सांसद थे, लेकिन उन्हें Lok Sabha से सदस्यता ही रद्द कर दी गई। अब इसका कानूनी पहलू क्या है, इसका ग्राउंड पर क्या असर होगा, उन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए मेरे साथ है सुप्रीम कोर्ट के senior advocate ML Sharma ji. Sharma ji, तीस दिन का समय दिया था, जमानत भी दे दी थी, उसके बाद भी Lok Sabha सचिवालय ने जो उनकी सदस्यता समाप्त की है, ये क्या कानून सम्मत फैसला है
तीस दिन का समय किस लिए दिया था?
अपर कोर्ट को अप्रोच करने के लिए?
अपर कोर्ट को अप्रोच करने के लिए। तो अपर कोर्ट से जब तक ये दोष मुक्त नहीं हो जाते, सजा तो लागू रहेगी इनके ऊपर। अब इस स्थिति में Lok Sabha के जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने कानून के अनुसार उन्होंने इनकी सदस्यता समाप्त कर दी। वहाँ पे कहीं भी ये नहीं दिया गया है कि जब तक कि अपर कोर्ट से फाइनल नहीं हो जाए सदस्यता समाप्त नहीं की जा सकती, या सुप्रीम कोर्ट से जब तक फाइनल नहीं हो जाए समाप्त नहीं की जा सकती। यदि कोई व्यक्ति कन्विक्टेड होता है, अपराधी घोषित किया जाता है लोअर कोर्ट से, ट्रायल कोर्ट से, उसकी सदस्यता उसी समय समाप्त की जाए या न की जाए, ये Lok Sabha अध्यक्ष का अधिकार है। और Lok Sabha अध्यक्ष ने अपने अधिकार का पूरी तरह से उपयोग किया है। इसलिए Rahul Gandhi की को जो स्पेशल प्रिविलेज मिलते हैं एज ए Lok Sabha सदस्य, वो मिलने समाप्त हो गए आज की तारीख से।
अब बात ठीक है, लेकिन तीस दिन का जो समय देना है या फिर तुरंत बेल भी देना है, तो उसका मतलब यही था कोर्ट का कि कम से कम अपर कोर्ट में वो अप्रोच कर सकते थे।
ठीक है,
लेकिन Lok Sabha अध्यक्ष ने तो मतलब एक तरह से राजनीतिक प्रतिद्वंदिता का मामला बनता दिखता है यहाँ पर।
नहीं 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 नहीं, तीस दिन का समय जो दिया गया जाता है अपराधी को, इसलिए दिया जाता है, यदि तुम्हें लगता है तुम अपराधी नहीं हो तो आप अपील कीजिए। और अपर कोर्ट जो है उनकी अपील को सुनने के लिए नोटिस इशू करती है, उनको समय देती है, उनकी अपील को सुनती है। उसके बाद फिर और ऊपर अपर कोर्ट है, उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट भी है। लेकिन एक बार जब लोअर कोर्ट ने उनको अपराधी सिद्ध कर दिया, तो अगर उस आधार पर Lok Sabha की सदस्यता उनकी समाप्त कर दी जाती है, तो ये अधिकार है कॉन्स्टिट्यूशन ने संविधान में दिया हुआ है, इसको कोई भी मना नहीं कर सकता। वो अगर सुप्रीम कोर्ट से दोष मुक्त हो जाते हैं, ऐसी स्थिति में उनकी सदस्यता फिर दोबारा जुड़ जाएगी, बशर्ते पांच साल के अंदर अंदर वो दोष सिद्धि से मुक्त हो जाए।
नहीं, अब तो क्योंकि अगले साल तो चुनाव ही है, तो अब ये देखना होगा, ये और बात होगी कि तब तक यानी अगले एक डेढ़ साल में उनसे ये केस हटता है तो ठीक है, नहीं तो फिर अगर ये केस नहीं हटता तो वो चुनाव नहीं लड़ पाएंगे।
तो चुनाव भी नहीं लड़ सकते, वो चुनाव भी नहीं लड़ सकते। उनका तो राजनीतिक कैरियर तब तक के लिए समाप्त हो गया जब तक वो पूर्ण रूप से दोष मुक्त न हो जाए। इसीलिए, इसीलिए हर राजनीतिक व्यक्ति को, हर सरकारी व्यक्ति को, हर इस देश के नागरिक को ये सावधानी बरतनी चाहिए कि उनके विरुद्ध किसी भी प्रकार का कोई क्रिमिनल केस लागू न हो या चले नहीं। अगर है तो उनको तुरंत समाप्त करवाएं, समझौता करें, अपने आपस के सम-, अपने आपस की दुश्मनी को ख़त्म करें और कोई भी ऐसा गलत काम ना करें जो उनके भविष्य को, उनके आने वाले समय को किसी भी तरह का व्यवधान पहुंचाता हो। आज Rahul Gandhi ने जो गलती की वो इसलिए गलती की कि वो बहुत ऊंचे ख्वाब में बने रहे, एक तरह से कहा जाए तो उन, उनको इस बात का विश्वास ही नहीं था कि उनकी Lok Sabha सदस्यता समाप्त हो जाएगी। देखा जाए Lok Sabha की सदस्यता ही समाप्त नहीं हुई है, बल्कि Rahul Gandhi का पूरा कैरियर खत्म हो गया है। और जब तक Rahul Gandhi सुप्रीम कोर्ट से पूरी तरह दोष मुक्त सिद्ध नहीं हो जाते, ये किसी भी प्रकार का कोई इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं।
Rahul Gandhi का कहना है कि जिस पर मुझे सजा दी गई वो इतना बड़ा मुद्दा ही नहीं था, मैं तो सिर्फ लड़ रहा था, प्रधानमंत्री पर अटैक करता, किसी जाति पर अटैक नहीं था, या जी किसी जाति को लेकर मेरा कुछ इस तरह का नहीं था।
देखिए, ये तो कोर्ट का वर्डिक्ट बताएगा Rahul Gandhi के स्वर क्या थे, Rahul Gandhi के शब्द क्या थे, Rahul Gandhi ने जो आलोचना की थी, जो एलिगेशंस लगाए थे, वो एलिगेशन शब्द क्या बोलते हैं। आप किसी लेडी को माँ बोलते हैं तो माँ का सम्मान दिया जाता है, औरत बोलते हैं तो उसका स्वर बदल जाता है, और उसी लेडी को लुगाई बोलते हैं तो उसका स्वर और भी ज़्यादा घृणात्मक हो जाता है। इसी तरह से आपको लगता है कि आपने कुछ नहीं बोला, लेकिन हकीकत तो देखा ये जाएगा कि उन्होंने जो जो शब्द बोले, शब्द के जिस टोन में बोले, जो जो अक्षर बोले, क्या उन अक्षरों का क्या अर्थ निकलता था, क्या वो उन अर्थों ने भारतीय संविधान का, का, का बुरी तरह से विनाश नहीं किया, उसके विरुद्ध में नहीं बोला। ये तो कोर्ट देखेगी, ये मैं देखने वाला नहीं हूँ, लेकिन इन सारी चीज़ों को कोर्ट ने देखा है। कोर्ट ने महसूस किया कि जो शब्द कहे गए वो गलत कहे गए और उस गलती के कारण ही आज Rahul Gandhi इस स्थिति में आए हैं, पुनर्मूसको भव।
उन्होंने कहा ललित मोदी, नीरव मोदी, नरेंद्र मोदी, सभी शोरों का सर, सरनेम मोदी क्यों है?
अरे आप किसी एक व्यक्ति को क्लासिफाई कैसे कर सकते हैं? आप कल को कहें कि हर औरत आपके गलत होती है तो इसका मतलब है कि हर औरत गलत हो जाएगी। हर आपके मोदी गलत होता है, इसका मतलब हर मोदी गलत हो जाएगा। हर व्यक्ति के अपनी विशिष्टता है, हर व्यक्ति का अपना चरित्र होता है, हर व्यक्ति अपने काम से जाना जाता है, हर व्यक्ति नाम से नहीं जाना जाता, हर व्यक्ति का नाम उसके काम से जाना जाता है। लेकिन जब आप किसी के माथे पे नाम थोप देते हैं कि इस नाम का व्यक्ति चोर है, तो इसका मतलब आप पूरे समाज को चोर कह रहे हैं उस नाम के व्यक्ति को। ये तो गलत चीज है। ये बहुत बड़ी गलती की Rahul Gandhi ने, जो कि उन्होंने पता नहीं क्या सोच के की, और उनको जो सजा मिल दी गई है अगर प्राइमा फेसा ही देखा जाए तो वो सजा सही है, गलत नहीं है। Rahul Gandhi को संयम बरतना चाहिए। मैंने इंदिरा गांधी को भी सुना था, इंदिरा गांधी शब्दों को चुन करके बोलती थी, कभी उन्होंने इस तरह के ऊटपटांग शब्द नहीं बोले। उन्होंने किसी भी विपक्ष के नेता के प्रति उन्होंने जब कहा तो उन्होंने कहीं भी व्यक्तिगत रूप से कोई भी ऐसा लांछन नहीं लगाया जो कि सामूहिक रूप से सबके ऊपर लागू होता हो। यहाँ पे Rahul Gandhi के जो शब्द थे, जो टोन था, वो एक व्यक्ति विशेष के लिए नहीं था, बल्कि वो टोन और शब्द स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा था कि पूरे देश में इस नाम के जितने व्यक्ति हैं सारे ही चोर हैं। ये चीज गलत थी और इसी गलती की सजा आज Rahul Gandhi स्वयं भुगत रहे हैं।
एक गलती की सजा और कह सकते हैं, 2013 में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मैं भी था वहां पर, एक अध्यादेश पढ़ा था जिस पर लालू यादव की सदस्यता गई थी। चार लोगों की सदस्यता आपसे पहले चली गई है, पांचवें लोग अब जो है Rahul Gandhi बने। अगर वो अध्यादेश ना फाड़ दे तो शायद जान बच सकती थी।
सवाल इसका नहीं है, सवाल इस बात का है जब आदमी घमंड में अपनी आंखें बंद कर करके और द्वंद्व हो जाता है और कुछ भी एक्शन लेता है, सोचता है परम स्वतंत्र सर पर को, तो उसका अंत में परिणाम यही होता है। कोई भी शब्द बोलने से पहले ये सोचना बहुत जरूरी है कि वो आप किसी व्यक्ति के लिए बोल रहे हैं या पूरे व्यक्ति के समाज के लिए बोल रहे हैं। तो Rahul Gandhi के जो कमेंट थे वो किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं थे, शब्द मुखर थे, शब्द साफ बोल रहे थे। ये पूरे हर व्यक्ति इस देश में रहने वाले उस जाति के उस नाम से संबंधित हर व्यक्ति के ऊपर चोट की जा रही थी, वो गलत था।
ये गलत था और इसी वजह से Surat court ने उनको सजा भी दी। और ये अपने वर्डिक्ट में लिखा भी है कि अगर हम कम सजा देंगे तो इसका गलत मैसेज आएगा जनता में, यानी जो पद पर बैठा है, जितने बड़े पद पर बैठा है उसकी भाषा उतनी ही गरिमापूर्ण होनी चाहिए। और ये जो फैसला है ये भी कहीं ना कहीं एक Rahul Gandhi के लेसन है, पार्ट है कि किस तरह से भाषा पर ध्यान देना जरूरी है। आप अटैक कीजिए, आप विरोधियों को लपेटिए, लेकिन आपकी भाषा संयमित रहनी चाहिए। आप क्या सोचते हैं जरूर कमेंट करके बताएं। नमस्कार।